हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल फ्रेंट्स ही जो आप देख रहे हुए एक फ्लूक 715 बोल्ट मिलियंपर केलिब्रेटर है और आज मैं आपको इसी वीडियो में ये केलिब्रेटर के बारे में बता हूँगा जाने कि ये केलिब्रेटर किस तरह यूज करते हैं और इस कि वह हमारा केलिब्रेटर है ये प्लूक 715 बोल्ट में काम करता है और ये की इस तरह काम करता है फ्रेंट्स ये वीडियो पर लास्त हो देखी अगर मेरा चैनल अवितर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेला आइकन को दबा जी। आप ये simulate उज करके आप किसी भी transmitter को power supply दे सकते और उसके साथ साथ आप भी milliampere measure कर सकते हैं और किस तरह measure करते हो चालिए है यह मेरे पास जो temperature transmitter है और यह calibrator rser में जो temperature transmitter को power supply दूंगगा, और power supply देखे मैं आपको दिखाऊंगा चालिए जो मारा temperature transmitter किस तरह power supply देने पर on होता है देखी फ्रेंस यहां पर भहुत सारा port भी दिया गया है जो low port, input, output इसमें भहुत सारा port दिया गया है और चालिए यह जो calibrator है यह calibrator से कैसे आमार जो temperature transmitter को power supply देते हैं यह video पुरा last देखी मैं आपको पुरा step by step बताऊंगा फ्रेंस यह जो calibrator है इसमें और एक जो extra feature दिया गया है इसमें heart mode दिया गया है और यह heart mode किस तरह काम करता है मैं आपको पुरा step by step बताऊंगा और चालिए फ्रेंस अभी देखी यहां पर भहुँ सारा port भी दिया गया है जैसे के output, input और भी इसमें voltage और milliampere measure करने के लिए भी भहुँ सारा port इसमें दिया गया है और इसमें भहुँ सारा function भी दिया गया है फ्रेंस यह जो केलिब्रेटर आप देखे रहों यह केलिब्रेटर मैंने sell करना चाहता हूँ अगर आप purchase करना चाहते है तो मुझे comment करके बता है मैं आपको यह जो केलिब्रेटर 50 से 70% अफ है मैं आपको देशकता हूँ आपको उसी पोड में जो black वाला पोड लगाना है ओके और चाहले फ्रेंस अभी देखिए यह जो मारा temperature transmitter है और यह temperature transmitter में यह जो लाइट जो आप देख रहों जाने कि यह जो मैंक एलिब्रेटर से power supply दूँगा और यह temperature transmitter की सतरा ओन होता है आप देख सकते हूँ चलिए मैं आपको देखिए फिर फिरन्च यह जो अमरा temperature transmitter है मैंने ये power supply देएगे जाने कि simulate करके दिखाने के बाद मैं आपको जो multimeter से measure करके दिखाऊँगा जाने कि ये जो अमरा फ्लोग 715 जो calibrator है calibrator से मैंने source mode on करके मैं आपको जो multimeter में measure करके दिखाऊँगा उसमें किस तरह हमार जो जाने कि ये voltage को output किस तरह देता है अब जैसे मैंने इसे power supply दियाँ तो देखिए याँ पर जो red color की जो light इसमें glow कर रहा है जाने कि ये जो temperature transmitter जो है ये आमार जो calibrator से on हो रहा है अब इसमें जो 4 milliamp जो show कर रहा है आप इसी तरह भी increase कर सकते हो चाली अब इसमें आपको कर के दिखा देता हूं देखिए फ्रेंस ये जो अमारा जो अभी bond हो गया देखिए अभी मैं दोबारा इसे देखिए देखिए अब ये जो अमारा on हो रहा है देखिए ये जो red color की जो light है अमारा जो temperature transmitter में ये किस तरह glow कर रहा है आप इसी तरह ये जो अमारा केलिबरेटर से आप ये simulate mode यूज करके आप किसी भी transmitter को power supply देने के साथ सता आप मिलियमपेर भी मेजर कर सकते है और चाली ये फिरेंस अभी ये जो temperature transmitter है temperature transmitter को disconnect कर देता हूं और disconnect करने के बाद ये जो अमारा केलिबरेटर है जाने कि फ्लोक 715 का जो केलिबरेटर है ये केलिबरेटर का जो मैंने source mode जाने कि output mode यूज करूंगा और दूसरा मेरे पास जो है multimeter है कि multimeter से मैं आपको measure करके देखाऊंगा जाने कि ये जो केलिबरेटर जो भी output देता है जो भी आमारा जो multimeter है multimeter के इस तरह measure करता है मैं आपको देखाऊंगा और फ्रेंस ये जो अमारा केलिबरेटर है जाने कि flow 715 volt milliampere की जो केलिबरेटर है ये बहुत high accuracy है जाने कि 0.01 percentage की ये high accuracy है और ये केलिबरेटर अमारा ज्यादा था जो कि अमारा केलिबरेशन और disease और PLC system में जो fold होता है इसे measure और ठेक करने के लिए ये जो केलिबरेटर हम यूज करते हैं और अभी चाले फ्रेंस मेरे पास मैं आपको देखा देता हूँ जो कि ये देखे फ्रेंस ये जो मेरे पास एक flow का जो multimeter है और ये multimeter से मैं जो केलिबरेटर को measure करूँगा जाने कि ये जो केलिबरेटर से मैं power supply multimeter को दूँगा और किस तरह ये काम करता है औ जाने के provide करता है मैं आपको देखा आँगा और चाले फ्रेंस अब से पहले इसमें जो बहुसारा port देया है port के बारे मैं आपको बताता हूँ और देखे फ्रेंस ये जो मेरे पास जो multimeter है multimeter में सबसे पहले इसमें से लेक्ट कर देता हूँ जाने कि DC वोल्ट के उपर मैंन से पाओर सब्लाइब देखाता है मैं आपको दिखाँगा और देखेँ फ्रंस इसे में शहीचे थोड़ा घुमा देता हूं ताकि आपको जो कलियर भीजिविलेट हो सके और चलिए फ्रंस अभी यह जो मेरे पास केलिबरेटर है केलिबरेटर से मैं प्रोप लगा देता हूं और चलिए सबसे पहले जो वालट जाने के राइड सईट में जो वालट लिखा गया है उस Olivia अब को लगाना है और यह वाला पॉर्ट में चलिए यह वाला पॉर्ट में आपको लगाना थैज स्वियं इस Ridge लगा के मैं आपको दिखा देता हूं kim जो कमण पॉट इस में जो लि यह जो अमारा जो multimeter है, multimeter में भी आपको इस तरह लगा दना है, जाने कि जो positive को positive side में लगा दना है, और जो negative को negative side में लगा दना है, जाने कि यह जो में केलिबरेटर से जितना voltage, जाने कि multimeter को output दूँगा, multimeter measure करके दिखाएगा इसमें कितना voltage जा रहा है, देखेपरंस, का इबरेटर से में one voltage देने पे, जाने कि output देने पे, यह जो मरा multimeter में one voltage देखा रहेए, जैसे जैसे में increase करता जा रहा है, और यह जो अमारा केलिबरेटर, जाने कि मोल्टिमीटर में अतना voltage ब्यूज को output में देखा रहे है, देखेए, अब यह 13, 11, इसमें voltage देखेए, ज इसमें भी यारी कि मॉल्टिमेटर में भी डिक्रीश कर रहा है आप इसी तरह फ्रेंच इसी तरह चैनल एक पर वीजिट करके देखिए आपको मेरे चैनल पर भहुँ सारा वीडियो मिल जाएंगे वह से वीडियो देखिए आपको भहुँ सारा सीखनों को मिलेगा फ्रेंश अकर यह वीडियो आपको आच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर कमेट जरू करें थेंक्यी पर वाचिंग में वीडियो झाल बाबे